नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Study With Raj में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को BTC 2nd semester ganit विषय के इकाई 10 के सारे कॉन्सेप्ट बताऊंगा और साथ ही में इस चैप्टर में जो भी सूत्र प्रयोग होंगे उनको भी बताऊंगा। इसलिए मेरे वीडियो को एंड तक देखिए और यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और ये चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, इकाई 10 है त्रिभुज का क्षेत्रफल। तो देखिए, त्रिभुज के क्षेत्रफल के जितने फार्मूले थे मैं इससे पहले वाले चैप्टर में आप लोगों को बता चुका हूं। और यहाँ पर देखिए, इस एक्सरसाइज में एक फार्मूला और बढ़ गया है। यहाँ पर देखिए, समलंब का क्षेत्रफल। तो देखिए, इस चैप्टर से समलंब का क्षेत्रफल सूत्र से भी कुछ क्वेश्चन आ जाते हैं, तो ये फार्मूला भी आप लोग याद कर लेना और ये फार्मूला आप लोग वहाँ पर बढ़ा लेना, यानी कि जहाँ पर भी फार्मूले नोट किए हैं वहाँ पर इस फार्मूले को भी नोट कर लेना और सारे फार्मूले आप लोग एक जगह इकट्ठा लिख लीजिए, जिससे आप लोगों को याद करने में आसानी हो। तो यहाँ पर जो है ये फार्मूला भी इस चैप्टर के लिए इम्पॉर्टेंट है, यानी कि इससे संबंधित भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्वेश्चन जो दिए गए हैं कुछ इस टाइप के दिए गए हैं कि बिंदुओं जीरो कामा फोर, फिर देखिए जीरो कामा माइनस फोर और सिक्स कामा जीरो से बने त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यानी कि यहाँ पर निर्देशांक दिए गए हैं और निर्देशांक की सहायता से हमको क्या करना है, हमको जो है त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना है। और जो इससे पहले हम चैप्टर पढ़े हैं उसमें क्या था कि उसमें हमको भुजाओं की माप दी हुई होती थी और जो है उन भुजाओं की माप से हम जो है त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालते थे। तो यहाँ पर उससे ये चेंज चैप्टर है, यानी कि यहाँ पर हमको इस फार्मूले पर आधारित कुछ क्वेश्चंस मिल सकते हैं और यहाँ पर जो निर्देशांक दिए हुए हैं तो इस टाइप के क्वेश्चंस मिल सकते हैं। तो अभी मैं जब ये क्वेश्चंस हल कराऊंगा तो इस क्वेश्चंस को हल कराने के टाइम इसमें जो सूत्र प्रयोग होगा उसको आप लोगों को क्लियर करा दूंगा। उससे पहले आप लोग समझ लीजिए कि समलंब क्या है। तो देखिए, समलंब वह चतुर्भुज है जिसमें सम्मुख भुजाओं का एक युग्म समांतर होता है, तो वो समलंब चतुर्भुज कहलाता है। देखिए, जैसे मान लीजिए कोई इस तरीके से चतुर्भुज बना हुआ है और जो है इसकी मान लीजिए एक भुजा या कह लीजिए एक भुजाओं का युग्म, देखिए इस तरीके से समांतर है। देखिए ये और ये दोनों ये समांतर हैं और ये समांतर नहीं है, यानी कि अगर दोनों युग्म समांतर हो जाएंगे तो समांतर चतुर्भुज हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर समलंब चतुर्भुज में क्या होता है कि जो है चतुर्भुज का एक युग्म, यानी कि इस चतुर्भुज के भुजाओं का एक युग्म जो है वो जो है समांतर होता है और वही जो है समलंब चतुर्भुज कहलाता है। तो ये आप लोग विशेष ध्यान रखना। तो देखिए, समलंब चतुर्भुज की परिभाषा क्या हो जाएगी कि समलंब वह चतुर्भुज है जिसमें सम्मुख भुजाओं का एक युग्म समांतर होता है। सम्मुख भुजाओं का एक युग्म समांतर होता है, समलंब चतुर्भुज कहलाता है।
और समलंब चतुर्भुज की जो समांतर भुजाएं होती हैं इनको क्या कहते हैं, आधार कहते हैं। यानी कि जैसे ये और ये भुजा दोनों समांतर हैं तो इनको क्या कहते हैं, आधार कहते हैं। और जो अन्य दो भुजाएं होती हैं उनको हम पाया कहते हैं। यानी कि जो समांतर भुजाएं होती हैं उनको हम क्या कहते हैं, आधार कहते हैं। और जो दो अन्य भुजाएं होती हैं उनको क्या कहते हैं, समलंब चतुर्भुज का पाया कहते हैं। तो देखिए अब पहला क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन है बिंदुओं जीरो कामा फोर और जीरो कामा माइनस फोर और सिक्स कामा जीरो से बने त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो देखिए इसको कैसे हल करेंगे, तो देखिए आप लोगों को हम करके बताते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम क्या करते हैं, सबसे पहले एक त्रिभुज बना लेते हैं। देखिए मान लीजिए ये एक त्रिभुज है और इस त्रिभुज में मान लीजिए ये ए है, ये बी है और ये सी है। अब देखिए यहाँ पर यहाँ पर देखिए तीन बिंदु दिए हुए हैं, यानी कि जो त्रिभुज है उन त्रिभुज के शीर्ष बिंदुओं के निर्देशांक दिए हुए हैं। तो यहाँ पर देखिए जो पहला बिंदु दिया हुआ है यहाँ पर इसके जो है निर्देशांक लिख लेते हैं, जीरो कामा फोर दिया हुआ है। फिर बी बिंदु इसको मान लेते हैं, तो इसके जो है निर्देशांक क्या दिए गए हैं, जीरो कामा माइनस फोर दिए हुए हैं और सी के दिए हुए हैं सिक्स कामा जीरो। तो इस प्रकार से इसको लिख लेते हैं। अब यहाँ पर जो चीज़ माने हैं वो लिख लेते हैं कि माना माना त्रिभुज के त्रिभुज के शीर्षों माना त्रिभुज के शीर्षों के निर्देशांक माना त्रिभुज के शीर्षों के निर्देशांक। अब यहाँ पर देखिए ए जो है उसको माने हैं आप जीरो कामा जीरो कामा फोर ये है, तो इसको हम जो है कह सकते हैं, देखिए यहाँ पर एक्स वन और वाई वन, देखिए जो ए है इसको मान लेंगे एक्स वन और वाई वन, इस तरीके से इसको मान के चलेंगे। और ये हो गया ए, और इसी तरीके से यहाँ पर बराबर लगा लीजिए। और इसी तरीके से बी को इस तरीके से मान लेंगे, बी बराबर देखिए क्या है, जीरो कामा माइनस का फोर, इस तरीके से इसको हम क्या मान लें, एक्स टू वाई टू, इस तरीके से x two comma y two मान लें। और फिर सी बिंदु एक माने हैं जो, तो सी बिंदु को देखिए इसके निर्देशांक हैं सिक्स कामा जीरो, तो इसको मान लें एक्स थ्री वाई थ्री। तो इस तरीके से ये तीनों बिंदुओं के निर्देशांक हो जाएंगे, यानी तीनों शीर्ष बिंदुओं के निर्देशांक हो जाएंगे। अब क्या करेंगे, अब देखिए त्रिभुज के क्षेत्रफल का फार्मूला लगाएंगे। तो देखिए त्रिभुज के क्षेत्रफल के फार्मूले का सूत्र क्या होता है, त्रिभुज का क्षेत्रफल। तो देखिए त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, तो फार्मूला देखिए होता है एक बटे दो, फिर देखिए यहाँ पर बड़ा ब्रैकेट लगा लीजिए एक्स वन और फिर हो जाएगा यहाँ पर देखिए वाई टू minus Y three और प्लस एक्स टू और यहाँ पर हो जाएगा Y three minus Y one और फिर यहाँ पर देखिए फिर प्लस होगा एक्स थ्री और फिर हो जाएगा Y one minus Y two. इस तरीके से ये फार्मूला हो जाएगा और इसी फार्मूले में ऊपर ये मान जो है ये मान रख करके इसको हल करना है। तो देखिए अब आप लोगों को हम बता दें कि इस फार्मूले को याद कैसे करना है। तो देखिए अगर इस फार्मूले को याद करना है तो हम क्या करेंगे, यानी कि इसको क्लॉक वाइज जो है याद करेंगे। जैसे यहाँ पर देखिए एक्स वन आ रहा, एक्स टू आ रहा, एक्स थ्री, यानी कि मान लीजिए यहाँ पर एक घड़ी बनी हुई है और घड़ी जो है इस तरीके से बनी हुई और मान लीजिए इस पर जो है एक्स वन और एक्स टू और एक्स थ्री इस तरीके से लिखा हुआ है। तो यहाँ पर जैसे घड़ी की सुइयाँ चलती हैं क्लॉकवाइज, वैसे ही यहाँ पर जो है आपको याद करना, यानी कि एक्स वन पहले आएगा, फिर एक्स टू आएगा, फिर एक्स थ्री आएगा। यहाँ पर देखिए एक्स थ्री है तो ये एक्स थ्री आएगा, यानी कि क्लॉक वाइज आपको आगे बढ़ना है, जिससे आप लोगों को जो है इस तरीके से अगर याद रखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी। यानी कि यहाँ पर देखिए एक्स वन आया है तो यहाँ पर अगली बार में एक्स टू आएगा, यहाँ पर एक्स थ्री आएगा। इसी प्रकार से देखिए अगर वाई में देखें तो वाई में भी मान लीजिए यहाँ पर वाई वन हो, यहाँ पर वाई वाई टू हो, यहाँ पर वाई थ्री हो, तो देखिए Y two minus Y three जैसे आया है तो यहाँ पर Y two minus Y three हो जाएगा। इसी प्रकार से अब थ्री पर ये खत्म हुआ है तो थ्री से फिर यहाँ पर शुरू करेंगे तो वाई थ्री माइनस, देखिए Y three minus Y one हो जाएगा। इसी प्रकार से जो है अब वाई वाई वन पर ख़त्म हुआ तो Y one minus Y two यानी कि Y one minus Y two हो जाएगा। तो इस प्रकार से क्लॉक वाइज आपको आगे बढ़ना है सीरियल से, तो आपका जो फार्मूला होगा वो गलत नहीं होगा और याद करने के टाइम आपको आसानी से याद भी हो जाएगा। यानी कि एक्स वन के बाद अब एक्स टू आएगा, ये आपको याद रखना है, एक्स टू के बाद एक्स थ्री आएगा। इसी प्रकार यहाँ सीरियल देखें तो यहाँ पर भी सीरियल उसी तरीके से मिल रहा है कि Y two minus Y three है, फिर वाई थ्री माइनस यानी कि थ्री के बाद आपको फोर पर तो जाना नहीं क्योंकि यहाँ पर बिंदु तीन ही है, तो वाई थ्री के बाद फिर पुनः वापस जो है वाई वन पर जाएंगे तो वाई माइनस में वाई वन हो जाएगा, और फिर वाई वन से शुरू करेंगे तो वाई वन के बाद क्या आता है वाई टू आता है, तो वाई टू माइनस हो जाएगा। इस प्रकार से इसको याद करना है। तो देखिए आप क्या करेंगे, अब हम इन बिंदुओं के जो है यहाँ पर मान रख लेंगे और क्वेश्चंस को हल कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए एक्स वन, एक्स वन की जगह पर देखिए क्या रखेंगे, यहाँ पर देखिए एक्स वन जीरो है तो यहाँ पर हम जीरो रख देंगे। उसके बाद फिर यहाँ पर जो है ब्रैकेट लगा हुआ है छोटा, तो यहाँ छोटा ब्रैकेट लगा देंगे। फिर वाई टू, वाई टू देखिए यहाँ पर माइनस का फोर है तो यहाँ पर माइनस का फोर रख देंगे और फिर बीच में माइनस है और उसके बाद फिर है वाई थ्री, तो देखिए वाई थ्री यहाँ पर जीरो है तो जीरो लिख, लिख देंगे। उसके बाद फिर बीच में प्लस है, प्लस लगाएंगे। फिर देखिए एक्स टू है तो यहाँ पर एक्स टू जीरो है तो जीरो लिख देंगे, तो यहाँ पर देखिए जीरो हो गया। और उसके बाद फिर ब्रैकेट के अंदर यहाँ पर वाई थ्री है तो देखिए वाई थ्री कितना है, जीरो है तो जीरो लिख देंगे। और फिर माइनस वाई वन है यहाँ पर तो देखिए वाई वन यानी कि फोर हो जाएगा, तो यहाँ पर फोर लिख देंगे, फिर जो है ब्रैकेट बंद कर देंगे। उसके बाद फिर प्लस है, प्लस लगाएंगे और फिर यहाँ पर एक्स थ्री यहाँ पर है, तो देखिए एक्स थ्री क्या है, एक्स थ्री यहाँ पर देखिए सिक्स है, सिक्स लिखेंगे और फिर ब्रैकेट वाई वन देखिए क्या है, तो वाई वन देखिए जो है यहाँ पर देख सकते हैं वाई वन है फोर, तो यहाँ पर फोर लिखेंगे और उसके बाद फिर माइनस वाई टू क्या है, तो वाई टू यहाँ पर देखिए माइनस का फोर है, तो यहाँ पर माइनस का फोर लिखेंगे और माइनस पहले से ऑलरेडी है तो इसलिए माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो यहाँ पर प्लस का फोर जो है आप पहले ही लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर यहाँ पर पहले नहीं लिखेंगे तो आपको बाद में यहाँ पर माइनस माइनस प्लस करना पड़ेगा। अब ब्रैकेट इसको बंद कर देते हैं। अब देखिए एक बटे दो और उसके बाद फिर देखिए यहाँ पर ये जीरो है, तो यानी कि इस जीरो का अगर इसमें गुणा करेंगे तो देखिए किसी संख्या को जीरो से गुणा करने पर जीरो हो जाता है, तो ये क्या हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, यानी कि इसकी जगह पर इतने की जगह पर जीरो हो जाएगा। उसके बाद फिर प्लस ये भी यहाँ पर देखिए जीरो गुणे में आ रहा तो ये भी जीरो हो जाएगा, तो यहाँ पर देखिए ये भी जीरो हो गया। उसके बाद फिर बीच में यहाँ पर प्लस है, फिर प्लस लगाएंगे। अब इनको इनको जोड़ लेंगे तो चार चार आठ हो जाएगा और फिर यहाँ पर देखिए सिक्स से मल्टीप्लाई होगा तो आठ छंग अड़तालीस हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए ये अड़तालीस हो गया और उसके बाद अब क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर एक बटे दो और यहाँ पर देखिए ब्रैकेट से क्या निकल करके आएगा अड़तालीस। अब इसको जो है सरल कर लेंगे तो यहाँ पर देखिए दो दुन्ना चार और दो चौको आठ, तो यहाँ पर देखिए चौबीस आ जाएगा। तो यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं, चौबीस वर्ग इकाई, यानी कि यहाँ पर कोई इकाई तो दी नहीं थी और जो है केवल बिंदुओं के निर्देशांक दिए थे। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, क्षेत्रफल है इसलिए हम यहाँ पर लिखेंगे चौबीस वर्ग इकाई और यही इसका आंसर हो जाएगा। अब देखिए सेम क्वेश्चन है सेकंड नंबर, उस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसके शीर्ष बिंदु चार कामा छः, तीन कामा चार, छः कामा दो हैं, यानी कि सेम क्वेश्चन है। तो ये क्वेश्चन भी आप लोग आसानी से कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन जो है क्वेश्चन हम आप लोगों को बता रहे हैं, जो पहला क्वेश्चन अगर आप लोगों के समझ में सही से ना आया हो तो एक बार पुनः आप लोग इस क्वेश्चन को ध्यान से देख लीजिए, आप लोगों के समझ में आ जाएगा। देखिए यहाँ पर जो है त्रिभुज के शीर्ष बिंदुओं के निर्देशांक दिए हुए हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक त्रिभुज बनाएंगे इस तरीके से और फिर त्रिभुज के शीर्ष बिंदुओं के निर्देशांक लिख लेंगे। माना ये ए है, ये बी है और ये सी है। तो यहाँ पर ए बिंदु के निर्देशांक देखिए क्या दिए हुए हैं, चार कामा छः, और यहाँ पर बी बिंदु के निर्देशांक क्या दिए हुए हैं, तीन कामा चार, और उसके बाद फिर सी बिंदु के निर्देशांक क्या दिए हुए हैं, छः कामा दो। तो इस प्रकार से जो है निर्देशांक हो जाएंगे। अब यहाँ पर जो चीज़ हम माने हैं वही जो है इधर लिख लेंगे कि माना त्रिभुज ए बी सी, माना त्रिभुज ए बी सी के शीर्षों शीर्षों के निर्देशांक, शीर्षों के निर्देशांक, शीर्षों के निर्देशांक ए, यहाँ पर ए के निर्देशांक लिख लीजिए चार कामा छः, शीर्षों के निर्देशांक ए बराबर ये हो जाएगा और बी, बी बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पर बराबर लगा दीजिए, बी बराबर हो जाएगा तीन कामा चार, तीन कामा चार तथा तथा सी बराबर क्या हो जाएगा छः कामा दो हैं। तो इस प्रकार से मान लेंगे कि माना त्रिभुज ए बी सी के शीर्षों के निर्देशांक ए बराबर चार कामा छः, बी बराबर तीन कामा चार तथा सी बराबर छः कामा दो हैं। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो माने हैं इसको यहाँ पर देखिए छोटा छोटा लिख लेंगे। इस ये एक्स वन है, ये वाई वन है, ये एक्स टू है, ये वाई टू है और फिर ये एक्स थ्री है और ये वाई थ्री है। देखिए यहाँ पर इस तरीके से अगर संकेत हम लिख लेंगे तो हमको फार्मूले में यूज करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। अब देखिए हम आगे क्या करेंगे, त्रिभुज के क्षेत्रफल का फार्मूला लगा देंगे। तो देखिए फार्मूला क्या होता है, त्रिभुज का क्षेत्रफल या कह लीजिए त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल, त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल, ए बी सी का क्षेत्रफल। तो यहाँ पर देखिए त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल हो जाएगा। तो यहाँ पर फार्मूला लगाएंगे एक बटे दो और उसके बाद फिर बड़ा ब्रैकेट लगाएंगे और यहाँ पर एक्स वन और फिर यहाँ पर देखिए y two minus y three हो जाएगा और फिर ब्रैकेट बंद कर देंगे। फिर यहाँ पर देखिए प्लस का, अब यहाँ देखिए एक्स वन खत्म हुआ है तो यहाँ पर एक्स टू आएगा और फिर यहाँ पर देखिए वाई थ्री पर एंड हुआ है तो यहाँ पर वाई थ्री माइनस क्या आएगा वाई वन और उसके बाद फिर प्लस लगाएंगे। अब यहाँ देखिए एक्स टू के बाद क्या आएगा एक्स थ्री आएगा और उसके बाद यहाँ पर देखिए वाई वन पर एंड हुआ तो यहाँ वाई वन पर शुरू होगा और फिर वाई वन के बाद क्या आएगा कि वाई टू, देखिए वाई वन के बाद क्या आएगा वाई टू, तो यहाँ पर वाई टू हो जाएगा और उसके बाद फिर बड़ा ब्रैकेट लगा देंगे। तो इस प्रकार से फार्मूला कंप्लीट हो जाएगा। यानी कि इसको समझने की ज़रूरत है आपको, बहुत ज़्यादा रटने की ज़रूरत नहीं। एक बार जो है सीरियल से इसको समझ लेंगे, यानी कि क्लॉक वाइज कैसे चलता है उसी प्रकार से अगर समझ लेंगे तो आपको फार्मूला याद करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। यानी कि यहाँ पर देखिए X one X two X three हो जाएगा, यहाँ पर वाई टू और माइनस वाई थ्री हो जाएगा, फिर y three minus y one हो जाएगा और फिर y y one minus y two हो जाएगा। अब देखिए इसी फार्मूले में जो है मान रख लेंगे बिंदुओं के और उसके बाद फिर हल कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए एक बटे दो, अब यहाँ पर देखिए मान रखिए एक्स वन, एक्स वन क्या है तो यहाँ पर देखिए इसको मान लें एक्स वन वाई वन, यहाँ पर भी मान चुके हैं हम, और यहाँ पर भी आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं एक्स वन वाई वन, और यहाँ है एक्स टू वाई टू, और यहाँ पर है एक्स थ्री वाई थ्री। तो इस प्रकार से लिख करके अब यहाँ पर मान रख दीजिए। देखिए एक्स वन क्या है तो एक्स वन देखिए फोर है, और फिर यहाँ पर वाई टू, वाई टू क्या हो जाएगा, तो देखिए वाई टू हो जाएगा फोर, फिर माइनस का देखिए है वाई थ्री, तो वाई थ्री क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, टू लिख लेंगे। फिर प्लस, अब यहाँ पर वाई एक्स टू क्या है, तो देखिए एक्स टू है थ्री, तो यहाँ पर थ्री लिख लेंगे। और फिर यहाँ पर देखिए वाई थ्री, तो वाई थ्री है टू, तो यहाँ पर टू लिखेंगे। और फिर माइनस यहाँ पर वाई वन है, तो वाई वन क्या है, सिक्स है, तो यहाँ पर सिक्स लिखेंगे, ब्रैकेट बंद हो जाएगा। उसके बाद फिर बीच में प्लस है, प्लस लगाएंगे। फिर एक्स थ्री, तो देखिए एक्स थ्री सिक्स है, और फिर ब्रैकेट, अब वाई वन क्या है, तो वाई वन देखिए सिक्स है, तो सिक्स लिखेंगे। और फिर माइनस वाई टू है, तो वाई टू क्या है, फोर है, तो यहाँ पर फोर लिखेंगे। और उसके बाद फिर ब्रैकेट बंद कर देंगे। अब सिर्फ इसको हल करना है, यानी कि फार्मूले में आप यहाँ पर सही से जो है अंकों को लिख ले जाएं, उसके बाद फिर यहाँ पर सॉल्व करना है और प्लस माइनस की गलती ना होने पाए, बस आपका आंसर सही से निकल आएगा। तो यहाँ पर देखिए अब क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा फोर, और फिर यहाँ पर देखिए फोर में से टू माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। उसके बाद फिर प्लस का यहाँ पर थ्री हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए टू में से सिक्स माइनस होगा, तो टू में से सिक्स माइनस नहीं हो सकता क्योंकि ये छोटी संख्या, तो हम क्या करेंगे, सिक्स में से टू को माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस का फोर, यानी कि यहाँ पर माइनस वाली संख्या बड़ी थी तो माइनस का चिन्ह लगेगा। ये विशेष रूप से ध्यान रखना, ये नहीं कि सिक्स में से आप टू घटा लीजिए और चिन्ह प्लस का लगाइए तब फिर यहाँ माइनस वाली गलती हो जाएगी। यानी कि यहाँ पर क्या करते हैं, प्लस माइनस में कभी भी संख्याएँ दी हुई हों तो उनको आपस में घटा लेते हैं और चिन्ह जो है क्या होता है, चिन्ह जो बड़ी संख्या के साथ में होता है वही लगाते हैं। तो यहाँ पर बड़ी संख्या के साथ में माइनस का चिन्ह था तो माइनस लगा दिए, अगर प्लस का होता तो प्लस लगाते। तो यहाँ पर इस प्रकार से हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर है प्लस, तो यहाँ पर प्लस लगा दिए, सिक्स हो गया। उसके बाद सिक्स में से फोर माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। यहाँ पर देख लीजिए यहाँ पर प्लस वाली संख्या बड़ी थी इसलिए प्लस का आएगा, प्लस का टू हो जाएगा। उसके बाद फिर ब्रैकेट बंद कर देंगे। अब यहाँ पर एक बटे दो हो गया। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर इसका मल्टीप्लाई होगा तो कितना हो जाएगा, चार दूनी आठ हो जाएगा। और उसके बाद फिर बीच में प्लस है, प्लस लगाएंगे। फिर यहाँ पर देखिए चार तिहाई बारह हो जाएगा। यहाँ पर देखिए बारह जो है प्लस माइनस का गुणा होगा तो माइनस हो जाएगा, इसलिए माइनस का बारह होगा। और उसके बाद फिर यहाँ प्लस है, प्लस लगाएंगे और छः दूनी बारह हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए अब ब्रैकेट को बंद कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए अगर ये ब्रैकेट यहाँ पर खोलेंगे तब यहाँ पर माइनस का बारह निकल करके आएगा, तो इसलिए जो है ये माइनस का हो जाएगा और ये प्लस का हो जाएगा। यहाँ पर देखिए अगर बढ़ाना चाहें तो एक स्टेप बढ़ भी सकता है, लेकिन अगर यहीं पर इसको काट दोगे तब भी कोई दिक्कत नहीं होगी। यानी कि अब इसमें अगर ब्रैकेट को खोलेंगे तो प्लस माइनस का गुणा माइनस होगा, तो यहाँ पर माइनस का बारह और प्लस का बारह कैंसिल हो जाएगा। तो हम अगर चाहें तो यहीं पर भी इसको कैंसिल कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए अब एक बटे दो हो जाएगा और मल्टीप्लाई बाई एट हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए दो से इसको भाग करेंगे तो दो चौको आठ हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए ऊपर आ रहा है चार, तो यहाँ पर चार ही इसका आंसर हो जाएगा। चूँकि क्षेत्रफल है इसलिए हम क्या लिखेंगे यहाँ पर चार वर्ग इकाई, चार वर्ग इकाई, और यही इसका आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये जो क्वेश्चन आप लोगों को बताए हैं ये इस चैप्टर में उदाहरण में क्वेश्चन दिए हुए थे, तो इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन थे, तो मैंने सोचा ये भी बता दिए जाएं। तो ये उदाहरण के क्वेश्चन थे। तो अब जो इसके बाद का वीडियो आप लोगों को मिलेगा वो मिलेगा इसी चैप्टर से एक्सरसाइज का। तो इसके बाद वाला वीडियो आप लोगों का एक्सरसाइज का होगा। तो दोस्तों यदि हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और ये चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे हमारे आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।